Hello viewers, welcome back to our YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे D pharma exit exam kaha par hoga और कौन उसको कराएगा। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आप लोगों के मन में रहता है और बहुत ज़्यादा कमेंट और मैसेज इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आते हैं। हालांकि मैंने पिछली वीडियोस में भी बताया है, पर शायद आपने वो वीडियोस देखी नहीं, और क्योंकि वो पुरानी भी वीडियो हो चुकी हैं तो सोचा मैंने कि लाओ आपको लिए एक सेपरेट वीडियो इस टॉपिक पर बना देता हूँ, जिससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे Exit exam के रिगार्डिंग। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हम बात करें Exit exam की, तो जैसा कि आपको पता है कि D pharma में Exit exam होना है, जो कि 2022 में जिन्होंने एडमिशन लिया है उन पर अप्लाई होता है। तो Exit exam kaha par कराया जाएगा या कौन कराएगा, ये हम इस बारे में बात कर लेते हैं। पीसीआई या तो खुद से करेगी या किसी एजेंसी या ऑर्गेनाइजेशन से कराएगी, ये तो अभी नहीं पता है कि Exit exam कौन सी एजेंसी या ऑर्गेनाइजेशन कंडक्ट करा रही है। हो सकता है पीसीआई उसके लिए अलग सेपरेट कोई ऑर्गेनाइजेशन बना देती है तो वो पी Exit exam को कराए, या हो सकता है जो अपना स्टेट काउंसिल बोर्ड है जॉइंट एंट्रेंस एग्ज़ाम, जैसे मैं यूपी की बात कर रहा हूँ, joint entrance exam council Uttar Pradesh, जिसे हम जीकप भी बोलते हैं, हो सकता है उसी के अंडर ये आ जाए तो वो इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराए, या उसके अलावा अलग से कोई इसके लिए बॉडी बना दी जाए, वो भी अभी फ़िलहाल इस बारे में कंफर्म नहीं है। अच्छा, कहाँ पर कराया जाएगा ये कंफर्म है, कैसे होगा? देखिए, आप किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखिए। अगर आप D pharma किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, जैसे यूनिवर्सिटी से होते हैं तो यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम तो वहीं पर हो जाते हैं D pharma के, और उन्हें मतलब कहीं भी जाना नहीं पड़ता। लेकिन आप किसी बोर्ड के द्वारा, जो बोर्ड से रिकमेंडेड या एफिलिएटेड कोई कॉलेज है, उससे अगर आप D pharma करते हैं तो आपके एग्ज़ाम के सेंटर्स जाते हैं, आपके सेंटर जाकर कहीं दूसरे कॉलेज में आपका जो है एग्ज़ाम होते हैं D pharma के। तो जो पीसीआई जो Exit exam को लाई है, ये Exit exam भी आपका सेंटर जाकर ही होगा। आपका, आप जिस कॉलेज या यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं वहाँ पर ये आपका Exit exam नहीं होगा। आप इस चीज़ को ध्यान में रखें। आपका बाकायदा इसके लिए फॉर्म अप्लाई हुआ करेगा Exit exam के लिए। आप फॉर्म फिल करेंगे, उसमें आप अपना स्टेट, अपना डिस्ट्रिक्ट वगैरह जो भी है, अपना एड्रेस वगैरह देंगे, और स्टेट या जो डिस्ट्रिक्ट होते हैं वो भी सेलेक्ट करेंगे कि आप कहाँ कहाँ Exit exam दे सकते हैं अपने नियर बाय। तो उसी तरह से आपको जो है सेंटर अलॉट कर दिया जाएगा कि आपका सेंटर वहाँ गया है, आपका Exit exam जो है वहाँ पर होगा। तो ये थी आज की वीडियो। अब इसके रिगार्डिंग कोई भी आपका कन्फ्यूज़न नहीं रहना चाहिए। आप अगर अब भी कन्फ्यूज़न है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, message कर सकते हैं instagram पर, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।